सेकेंड क्लास आज हम उड़ान हिंदी पाठमाला भाग दो का पाठ बारह पढ़ेंगे, ताकत से बड़ी बुद्धि। ये बहुत ही ज्ञानवर्धक कवि कहानी है, आओ हम इसे पढ़ते हैं। अपनी किताबें खोल लीजिएगा। ये है ताकत से बड़ी बुद्धि। आप सब जानते हैं कि हाथी जो है वो बहुत ताकतवर होता है और बंदर शरीर से इतना मजबूत और इतना बड़ा नहीं होता, लेकिन इस कहानी के माध्यम से बताया गया है कि जिसके अंदर बुद्धि होती है वही सबसे ज़्यादा ताकतवर होता है। शरीर के ताकतवर होने से उतना लाभ नहीं होता जितना बुद्धि की, बड़ी बुद्धि होने से लाभ होता है। तो ये है हाथी और बंदर की कहानी। इस कहानी को ध्यान से सुनिएगा, आप पढ़िएगा, क्योंकि ये सिर्फ मनोरंजन करने के लिए नहीं है, ये हमें भी कोई ना कोई शिक्षा दे रही है। चलिए शुरू करते हैं। जंपी बंदर ने मगरू हाथी को मंगरू हाथी को अपने घर में रखा, लेकिन हाथी उसे और उसके परिवार को परेशान करने लगा। तब बंदर ने बुद्धि से काम लिया। सचमुच ताकत से बड़ी बुद्धि होती है। जंपी बंदर पहले पेड़ पर रहता था। वहाँ हर समय उसे डाल से नीचे गिरने का डर लगा रहता था। बरसात के दिनों में कठिनाई अधिक बढ़ जाती थी। टपकते पानी से हर चीज़ खराब हो जाती थी। इसलिए जंपी ने अपना घर बनाने का फैसला किया। अपनी मेहनत की कमाई से उसने लकड़ी का सुंदर घर बनवा लिया। अपने नए घर में आकर जंपी बहुत खुश था। वह बहुत, उसका घर बहुत बड़ा था। एक दिन जंपी के पास मंगरू हाथी आया। उसने कहा, तुम तो जानते हो मैं सीढ़ियाँ नहीं चढ़ सकता। तुम अपने घर के नीचे वाले हिस्से में मुझे रहने दोगे तो मैं तुम्हारा एहसान कभी नहीं भूलूँगा। जंपी को मंगरू हाथी पर दया आ गई। उसने हाँ कर दी। मंगरू ने हर महीने एक हज़ार रुपये किराए के रूप में देने की बात कही। शुरू शुरू में मंगरू हाथी ढंग से रहा। एक दिन वह अपने, चलिए पेज पलट लीजिए। एक दिन वह अपने असली रूप में आ गया। उसने किराया देना बंद कर दिया और तो और वह ज़ोर ज़ोर से गाना बजाकर जंपी के परिवार वालों को तंग किया करता था। आप सभी जानते हैं, जहाँ हम रहते हैं तो हम एक दूसरे का ध्यान रखना चाहिए। किसी के लिए अधिक शोर करना, किसी की जो चीज़ हमें देनी चाहिए वो वो ना देना, ये हमारे उनकी उनको परेशान करने का एक तरीका होता है। इस तरह से हमें परेशान नहीं करना चाहिए। लेकिन मंगरू हाथी ने जंपी बंदर को बहुत तंग किया। एक दिन मंगरू इतने ज़ोर से नाचने लगा कि जंपी का पूरा घर हिल गया। आप जानते हैं कि हाथी में कितना वज़न होता है और जब वो नाचने लगा होगा तो वो लकड़ी का बना हुआ घर किस तरह से दहल गया होगा, है ना।
जंपी का पूरा घर हिल गया। खाने पीने का सामान ज़मीन पर बिखर गया। जंपी के बेटे के सिर पर चोट आ गई। मंगरू हाथी की हरकतों से परेशान होकर जंपी ने उसे घर खाली करने के लिए कह दिया। यह सुनकर मंगरू नाराज़ हो गया। उसने कहा, हिम्मत है तो मुझे निकाल कर दिखाओ, ऐसा ना हो कहीं मैं तुम सबको यहाँ से भगा दूँ। देखिए, ये होती है सीना जोरी। जिसके घर में रह रहा था उसे ही डराने लगा कि तुम ही ये घर छोड़कर चले जाओ, मैं तो बहुत ताकतवर हूँ, तुम मुझे नहीं निकाल सकते। मंगरू बलवान था, इसलिए जंपी उससे कुछ ना कह सका। उससे, उसने सोचा, बलवान से बुद्धि की ताकत से मुकाबला करना ठीक रहता है। यानी कि यदि कोई बलवान है तो उसके साथ शरीर से युद्ध नहीं करना चाहिए, शरीर के साथ उससे लड़ाई नहीं करनी चाहिए, बल्कि बुद्धि के साथ उस काम लेकर उसे हराना चाहिए। यह सोचकर वह अपने दोस्त भूरी चींटी से मिलने उसके बिल पर जा पहुँचा। जंपी ने अपनी समस्या बताते हुए भूरी से मदद मांगी। अब जो चींटी होती है तो वो तो बहुत छोटी होती है, वो तो बंदर से भी कई गुना छोटी होती है, लेकिन देखिए वो चींटी किस तरह से हाथी को मज़ा चखाएगी। ये अगले पेज पर आ गए हम। भूरी ने कहा, तुम बिल्कुल चिंता मत करो, मैं कल ही मंगरू को सबक सिखाऊँगी। अगले दिन मगरू ने, अगले दिन भूरी ने जंगल की सारी चींटियों को बुला लिया। इशारा मिलते ही चींटियों की फौज जंपी के घर में जा घुसी। मंगरू इतनी सारी चींटियों को देखकर घबरा गया। उसने सोचा, कहीं कोई मेरी सूंड में घुस गई तो मैं कहीं का नहीं रहूँगा। इसलिए उसने जंपी से उन चींटियों को भगाने के लिए कहा। जंपी बोला, ये मेरी मेहमान हैं और यहीं रहेंगी। यह सुनकर मंगरू डर गया। चींटियों से परेशान होकर वह जंपी का घर छोड़कर ऐसा भागा कि लौटकर नहीं आया। अब देखिए कितनी समझदारी की ना मंगरू ने। वो अपने घर में चींटियों को ले आया और चींटियाँ हाथी की दुश्मन होती हैं। अब अगर वो उनके साथ में लड़ाई करता डंडा लेके तो बंदर, हाथी जो है वो जंपी बंदर को मार देता। लेकिन जंपी बंदर ने अकल से काम लिया और हाथी की शत्रु को अपना मेहमान बनाकर घर में ले आया और हाथी डर गया, मंगरू घबरा गया और उसका घर छोड़ दिया। जंपी ने तब चींटियों को धन्यवाद दिया। चींटियाँ अपने अपने घर चली गई। जंपी फिर से खुशी खुशी अपने घर में रहने लगा। प्यारे बच्चों, इस पाठ से हमें एक तो शिक्षा ये मिलती है कि हमें उस साथी को जिसने हमारा भला किया उसका कभी बुरा नहीं करना चाहिए। दूसरी शिक्षा हमें क्या मिलती है? अगर कोई हमारा बुरा करता है और वो ताकतवर है तो हमें अपनी अकल से, ठंडे दिमाग से सोच विचार कर उस व्यक्ति को कि उस समस्या का हल निकालना चाहिए, ना कि उससे लड़ाई झगड़ा करना चाहिए। तो ये पाठ आपका समाप्त हुआ। Thank you.